आज थाती शाकरियद लेके जाने वाला हो जहांकि आज कलमादुर्गा बहवानी का जो है आगो कोथिक चल रहा है यानि नौ दिन नौ राद मंडार चल रहा है मा बगवाती का बहवानी का जो गंगा श्नान है वो देपता को कराये जाएगा कर्काया प्ला कर्काया ब tanksबड़ कि अ हार कर्काया नौ नौ ये ये उला करते लृण से लुशाँ है मुक् प् worthless प्र शेट ये उल्यागा इजकर नौ रहा है उल्डेवानी का मुशंने का और मुशंने का जेएगा गुद्वानिंग यावरेनिक ने खुबसुरत दिन के शुरुआत हो चिक और आज कुरूला काफी इंट्रेस्टिंग होने वाला है ज्यां में आपको आज ले के जाने वाला हूँ जोनकी आज कोथीक चल रहा यानी नौ दिन नौ राद मंड़ान चल बाखवतीगा बहवानीगा तो आज का कुछ लोग कुछ इस्फरकार होने वाला है तो गाइस अभी आप देख सकते हैं बहुत सुआनी तेज दूप खल लगी है और आज कल हलकी फुलकी धुंद हर जगा चाहर की आप यह देख सकते हैं तो गाइस आज किस ब्लॉग में मैं आपको लेके जाने वाला हूँ थातिगर जहां की माभवानी का वाहस है और वहाँ जो माभवानी है वो किसी पर अवरितित होती है और अवरितित होने के बाद वहाँ पे सब भी को तमाम जो लोग आते हैं और माभवानी का अशिरवाद पाते हैं तो गाई इसी के लिडी वाज के ये ब्लॉग होने वाला है आज वहाँ जल्दारा भी है जो की विलंगना नदी से जो जल्दारा है वो थादिगर तक होने वाला है तो गाई इस आज के ब्लॉग को चिस्पकार होने वाला है तो गाई इस बने रहे हमार चाथ और निकलते हैं तो गया इसे के साथ अभी मैं थाती पहुंच गया हूं और मेरे आप बेंगरॉंड में जो देख रहे हूं है यह माँ भुषाणि का चोक है, और यही माता अवरिट होती है और यही पर माँ भुषाणिका जो नो दीन नौरात मंदान चलनान चलना रहा है तो गार्ट आप मेरे पीछे देख रहे हैं ये है थाजीगड जो कि बावनकोडों में से एंगड़ है तो मैं नीचे त्रिवेनी गाट पर जाने वालेह हैं नीचे थीके देख सकते हैं बहुत ही कुपसूरत लोकेशन है और यह हमारी बिलंगना नदी है तो अभी यहां से सभी लोग नीचे नदी के और प्रस्तान कर रहे हैं क्यूंकि आज यहां पर जो है तो गंगा श्नान है वो देपताव को कराए जाएगा तो इसी के साथ भी मैं आपको मंदिर में लेके जाता हूँ बोलो अगा मैया की माभावानी की जगत चनिली मा तुरका देवी की व्यां कि अब आप सभी देवता नीचे जा रहे हैं तिर्मेणी गार्वें मंगा लिशनानक के लिए और हमारे इसरो पुटा पुटा जी हाई करना हाए एक रहे था हुग हाए था है ही कि अए पर लाग में के लिए प्रिया इस बेट श्युक्त है महा दुर्गा देवी की, महा भवानी की, जड़े दफ्ता की, नर्सिंग दफ्ता की, हिराना दफ्ता की जब यह आप देख रहे होंगे इस प्यारशी लोकेशन को त्रिवेणी घाट के नाम से जाना जाता है, जो की विलंगना नदी में अगता है और यहाँ थाती गाउं के ठीक नीचे ही यह लोकेशन परती है जय मतंगे, हर हर गूंगे यहाँ त्रिवेणी घाट को बहुत ही पावन मैना गया है कोई भी दीवकार होने से पहले यहाँ पे शभी दीपता इस्टान करने जुरूर आते हैं इसमेने भी आका ड्रोन शूट भी ले रिया है और यह आप देख सकते हैं त्रिवेणी घाट जो कि इस प्रकार है यहाँ पर नमाम देवी देखता कि आप यहाँ पर अपने मंणार देगो लोग जैक्कारा लगाएंगे वो लोग कंगा महिया की कंगा महिया की और हमें भी शोबा के पराप्त हुआ कि हम इस सच तिरुवेणी घाट में इश्टान करने का हमें मौका में हुआ हरहर गंगी जै माखाव कि अब गया कि अब आप अब तन्हों आप अब लिए खाट में आरे को यहां से खलास एक अद्रा है वह सुरू हो गई है और यह खलास यात्रा जाएंगी आप अब आवाणी के चौक तक और यह जो क्लाश यात्रा है यह माभवन के प्रागान या चौक तक होने वाली है और अभी आप देख सकते हैं जो कि बहुती मन को लुबाने वाली बहुती प्यारा अशा यह गाउं है जो कि विलंगना नदी के समीप यह गाउं पड़ता है जिस प्रकाश से कर दो अभी आप इस प्रकाश रचती यह जो कि विलंगना यह जो आप देख से बीज़ता है जो कि भी आप प्रोख रागाई प्रकाश प्रकाश थाओा यह जो कि विलंगना यह जो रिख प्रेख तो गाइसी के साथ अभी भगवान जो चड़ा देपता हैं और मा भुवानी है जो नीचे प्रिवेणी घाट से मंगलश्णान करके आ गया है अभी यहां पर मा भुवानी अवरित होती है और यहां पर कुछ प्रकार का आप देख सकते हैं कहते हैं हमारे यहां तो यहां पर तमाम लोग आ रहे हैं शामिल होने आ रहे हैं वह भी आपको में यह से दिखाने वाला हूँ अभी मैं आ रहा हूं मंड़ा पर आप देवी को करते हैं यह कुछ पिकार से आप गडवाली आप बवाली जो एक होती है ठाली और पब आप ब्रस लेको होता है उसे ही माझ भौवानी अवरित होती है और यह बैठ इसी है माल थे पाशवी है माझ होने को आप यहां पर अब anytime यहां है अब हैं मुछ जाँगर और 2-3 नहीं दोच भाइस थोच्छ नहीं का अगा उख पर लोगान प्सक्ष्टो प्रश्ट करते हैं थिर तो इंद अनलियों अलांद दुष्ट को अज्ग है प्रश्टत तक्सिंद क्योंड आपक्ति मुक्राद एक आपक्ति पर अभी भी देव शक्तियां रहती हैं, प्योंकि अभी आप देख रहे होंगी, इन पर अभी मा भहवानी और इत्ति हो की सब को अपना आशिर्वात शुरूप चाओंवल के दाने, आशिर्वात शुरूप देते हैं, तता सब की मनो इच्छा है पूरी करते हैं, जै मा इसे के साथ आप देख सकते हैं, लोग दूर दराज से मा भहवानी के नौ दिन नौ रात मन्दान को देखने, तथा माता रानी के आशिर्वात शुरूप दिव्यत दर्शन करते हैं, और मा भहवानी को भेट चड़ाते हैं करते हैं तो गा इसे के साथ जैसे के आज का ये प्रोग्रम था मा भहवानी का, ये यहाँ पर अभी शमापन हुआ है, इसके बाद मुझे कुछ टेम पहले आपने ब्लॉग में देखा होगा, जो मंदिर है, ये थाधिगड नाम से बहुती प्राचीन मंदिर बोल सकते हैं, एक गड बोल सकते हैं, जो कि भलंगना पटे में पढ़ता है, थाधिगड के नाम से ये गड़ जाना जाता है, और इस गड़ की कुछ हिस्ट्री आपने मेरे पिछले ब्लॉगों में भी देखी होगी, तो बहुती दिवियर भव्यमनिर आप यहाँ मेरे बेक्राउंड में देख सक